नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में जिसका नाम है विक स्टॉक स्कूल। सो आज हम बात करेंगे आइडिया के शेयर के बारे में, जो कि आज के दिन आप देखिए लगभग हमको 10 परसेंट की गिरावट भी इसमें देखने को मिली थी आइडिया के, और लास्ट में लगभग ये साढ़े सात परसेंट की गिरावट के साथ आठ रुपये पैंसठ पैसे के आसपास हमको आज के दिन इसमें क्लोजिंग देखने को मिली है। सो ओवरऑल हम देखें तो आज के दिन मार्केट बहुत ही यहाँ पे ऊपर नीचे होती रही, लेकिन लास्ट के आते आते यहाँ पे हमको नेगेटिव ही इम्पैक्ट देखने को मिला, जिसकी वजह से यहाँ पे आप देखिए आइडिया में भी हमको यहाँ पे लगातार डाउन साइड देखने को मिला था। लास्ट के पंद्रह मिनट में थोड़ी अच्छी हमको थोड़ी बाइंग इसमें देखने को मिली, जिसकी वजह से यहाँ पे ये लगभग थोड़ा सा अपसाइड की ओर हमको जाता हुआ देखने को मिला। लेकिन ओवरऑल अगर हम इसमें कैंडल देखें तो यहाँ पे हमको एक बहुत ही यहाँ पे बड़ी बियरिश कैंडल देखने को मिल रही है। सो इसके बारे में हम वीडियो में पूरी डिटेल में बात करेंगे कि यहाँ पे इसके अगर इसमें बाइंग वगैरह आपको करनी है तो किस लेवल के ऊपर आप इसमें बाइंग वगैरह कर सकते हैं, और यहाँ से ये शेयर जो है वो आने वाले दिनों में या आने वाले एक दो हफ्ते के अंदर अंदर कहाँ तक यहाँ पे ये जा सकता है, क्या यहाँ से ये लगातार नीचे की ओर जाएगा या फिर कहीं पे सपोर्ट बनाने के बाद थोड़ा सा यहाँ पे कंसोलिडेशन के इसका यहाँ पे चांसेस लग रहे हैं या फिर अपसाइड की ओर हमको जाता हुआ देखने को मिल सकता है। सो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। सो सो जो लोग मेरे चैनल पर नए आए हैं वो कृपया यहाँ पे सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, आप यहाँ पे सब्सक्राइब के बटन के ऊपर क्लिक कर सकते हैं। साथ में बेल आइकन के ऊपर नोटिफिकेशन के ऊपर ऑल कर दीजिए ताकि जो भी मेरी लेटेस्ट वीडियोज़ हो वो आप तक आराम से पहुँच सकें। सो आज का दिन आप देखिए, यहाँ पे पहले मैं आपको निफ्टी फिफ्टी का चार्ट दिखा देता हूँ। निफ्टी फिफ्टी भी आप देखिए यहाँ पे पहले हमको आज के दिन अच्छा यहाँ पे ग्रीन इसमें कैंडल भी देखने को मिली थी, लेकिन लास्ट में आते आते यहाँ पे हमको ये पूरी मार्केट जो है वो नेगेटिव के अंदर देखने को मिली। वहीं अगर हम निफ्टी बैंक की बात करें तो वो भी आप देखिए यहाँ पे हमको एक टाइम में यहाँ पे अच्छी खासी ग्रीन देखने को मिली थी, लेकिन लास्ट में हमको अच्छा खासा यहाँ पे डाउनफॉल आता हुआ देखने को मिला निफ्टी बैंक के अंदर। और आइडिया में भी आप देखिए यहाँ पे लगातार यहाँ पे हमको गैप डाउन इसमें ओपनिंग हमको देखने को मिली और उसके बाद यहाँ पे ये लगातार शेयर जो है वो नीचे की ओर आता रहा है। सो यहाँ पे आप देखिए पिछले यहाँ पे हमको जो मार्केट है वो आप देख सकते हैं, यहाँ पे गैप ऑफ ओपनिंग होती है हमको देखने को मिली थी निफ्टी फिफ्टी के अंदर भी और यहाँ पे लगभग यहाँ पे निफ्टी बैंक के अंदर भी, लेकिन यहाँ पे आइडिया के अंदर हमको ऐसा कुछ देखने को नहीं मिला। यहाँ पे लगभग गैप डाउन ही हमको ओपनिंग इसमें देखने को मिली है, जिसके बाद यहाँ पे मार्केट में आइडिया के शेयर लगातार नीचे की ओर जाता रहा है। सो एक और चीज़ यहाँ पे देखने वाली आप देखिए लगभग यहाँ पे पिछले तीन दिन में आप देखिए पहले दिन इसने ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज को यहाँ पे टच किया, उसके बाद हम यहाँ से लगातार तीन दिन यहाँ पे डाउन साइड की ओर हमको आइडिया में देखने को मिले हैं। लेकिन पिछले दो दिन में आप देखिए लगभग यहाँ पे पहले कल के दिन हमको वॉल्यूम इसमें कम देखने को मिला था यहाँ पे रेड कैंडल के साथ, और उसके बाद आज के दिन हमको रेड कैंडल ही देखने को मिली है, लेकिन इसमें वॉल्यूम हमको थोड़ी सी इसमें बढ़ोतरी देखने को मिली है, लगभग 500 मिलियन के आसपास यहाँ पे इसमें हमको आज के दिन वॉल्यूम देखने को मिला है। सो मान लीजिए अगर कल के दिन भी हमको यहाँ पे लोअर यहाँ पे एक रेड कैंडल देखने को मिलती है आइडिया के अंदर और वो भी यहाँ पे वॉल्यूम अगर इसमें यहाँ पे लगभग बढ़ता रहता है, तब हम यहाँ से कहेंगे कि इसमें आइडिया में चिंता की बात हो सकती है। क्योंकि यहाँ पे आप देखिए जो इसका नॉर्मल आप देख सकते हैं, इसका जो वॉल्यूम है वो बहुत ज़्यादा हमको वॉल्यूम इसमें देखने को मिलता था। लेकिन अभी यहाँ पे बिल्कुल अपने कंसोलिडेशन जोन के लास्ट तक यहाँ पे पहुँच गया। आप देखिए इसमें यहाँ पे हमको वॉल्यूम बहुत ही कम होता हुआ देखने को मिलता है। सो जब भी यहाँ पे वॉल्यूम कम हमको देखने को मिलता है, उसके बाद हमको एक अच्छी खासी यहाँ पे इसमें अपसाइड की और या डाउन साइड की और मूवमेंट इसमें देखने को मिलती है। सो यहाँ पे भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पे मैं कहूँगा जब तक इसका वॉल्यूम आराम से अगर यहाँ पे बढ़ता नहीं है, तब तक यहाँ पे हमको घबराने की बिल्कुल यहाँ पे कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे ज़रूर शेयर जो है वो ऊपर नीचे थोड़ा थोड़ा यहाँ पे जाएगा, लेकिन जैसे ही आप यहाँ पे मूवमेंट देख सकते थे, आप यहाँ पे देखिए लगभग शेयर जो है वो आठ रुपये से यहाँ पे दो दिन के अंदर अंदर बारह, साढ़े बारह के आसपास चला गया था। तो इसमें वॉल्यूम भी आप देख सकते हैं, लगभग हमको अच्छा खासा वॉल्यूम इसमें देखने को मिला था। और कैंडल भी आप देखिए बहुत बड़ी बड़ी यहाँ पे कैंडल हमको देखने को मिली है, वो भी वॉल्यूम के साथ। तो यहाँ पे अभी ऐसी कोई भी आपको चिंता की यहाँ पे देखने को नहीं मिल रही है। यहाँ पे अगर मान लीजिए वॉल्यूम जो है वो धीरे धीरे यहाँ पे बढ़ता है और शेयर भी आराम से यहाँ पे धीरे धीरे नीचे की ओर आता है, तब हम यहाँ से कहेंगे कि आइडिया में थोड़ा यहाँ पे हमको घबराने की ज़रूरत है। लेकिन यहाँ पे अभी इसका जो सपोर्ट बन रहा है आसपास का, वो लगभग यहाँ पे two hundred day exponential moving average के आसपास बन रहा है। अगर यहाँ पे इसके नीचे यहाँ पे हमको जाता हुआ देखने को मिलता है तो लगभग यहाँ पे ये two hundred day moving average लगभग साढ़े पाँच रुपये, लगभग छः रुपये के आसपास हमको दोबारा आता हुआ भी देखने को मिल सकता है। लेकिन अभी यहाँ पे इसके चांसेस कम है, क्योंकि इसमें अगर वॉल्यूम भी हमको बहुत कम देखने को मिला है। सो अगर यहाँ पे 200 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को यहाँ पे वॉल्यूम के साथ अगर यहाँ पे नीचे की ओर आता है, तब हम यहाँ से कहेंगे कि हमको अच्छा खासा इसमें डाउनफॉल देखने को मिल सकता है। लेकिन इसमें वॉल्यूम की अभी भी हमको कमी देखने को मिल रही है। सो जब तक यहाँ पे वॉल्यूम के साथ कोई मूवमेंट नहीं आती, मान लीजिए अगर नीचे की ओर ही आना है लेकिन इसमें वॉल्यूम हमको कम देखने को मिला है, तो उसके ज़्यादा चांसेस बन जाते हैं कि यहाँ से ये दोबारा अपसाइड की ओर हमको जाता हुआ देखने को मिल सकता है। लेकिन अगर मान लीजिए आइडिया का शेयर नीचे की ओर आता है और इसमें वॉल्यूम भी हमको बढ़े हुए देखने को मिलते हैं, तब हम यहाँ से कहेंगे कि जो इसका डाउनफॉल है वो यहाँ पे वॉल्यूम के साथ यहाँ पे वॉल्यूम सपोर्टेड है और यहाँ से यहाँ पे मार्केट जो है वो आइडिया का शेयर और भी यहाँ पे नीचे की ओर गिरता हुआ हमको देखने को मिल सकता है। सो, यहाँ पे अभी मैं कहूँगा कि अभी आपको इतना घबराने की ज़रूरत नहीं, मैंने आपको पहले भी कहा था कि यहाँ पे नौ रुपये का एक यहाँ पे इसका सपोर्ट बना हुआ है। अगर यहाँ पे नौ रुपये के सपोर्ट को यहाँ पे तोड़ता है तब आपको बिल्कुल यहाँ से निकल जाना चाहिए। और अगर मान लीजिए कई लोग यहाँ से निकलते नहीं हैं, कहते हैं कि यहाँ पे अगर मान लीजिए थोड़ा यहाँ पे स्टॉप लॉस हिट होने के बाद फिर से यहाँ पे ऊपर चला जाएगा, सो यहाँ पे वो स्टॉप लॉस अपना रखते ही नहीं है। सो यहाँ से मैं आपको एक कह रहा हूँ चीज़ की आप यहाँ पे बिल्कुल सपोर्ट और यहाँ पे रेजिस्टेंस के ऊपर बिल्कुल ध्यान दीजिए। यहाँ पे मान लीजिए नौ रुपये के ऊपर जब भी यहाँ पे इसके नीचे हमको थोड़ा देखने को मिलता है तब आप यहाँ से निकल सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पे जैसे ही आप दोबारा अपसाइड की और इसमें मूवमेंट कभी भी हमको देखने को मिलती है तब आप इसमें नौ रुपये के ऊपर यहाँ पे दोबारा बाय कर सकते हैं। सो ऐसा भी आप यहाँ पे कर सकते हैं, लेकिन कहीं यहाँ से निकलते नहीं हैं।
तो यहाँ पे बिल्कुल अपना जो स्टॉप लॉस है उसके हिसाब से ही आप हमेशा यहाँ पे किसी भी शेयर के अंदर ट्रेड वगैरह लीजिए। सो यहाँ पे हम देखेंगे आज के दिन के हिसाब से आप देखिए लगभग 44.73 परसेंट यहाँ पे हमको डिलीवरी देखने को मिली है, लगभग 45 परसेंट, जो कि बहुत होती है। आप देखिए लगभग तीन बजे तक बत्तीस करोड़ के आसपास इसमें डिलीवर जो शेयर है वो हमको क्वांटिटी ट्रेड होती हुई देखने को मिली है, जिसमें से बत्तीस करोड़ में से लगभग आप देखिए चौदह करोड़ सत्तर लाख जो शेयर है वो यहाँ पे लोगों ने अपनी डिलीवरी में उठाए हैं। सो जैसे ही यहाँ पे शेयर जो है वो लोअर लेवल्स के आसपास आता है, आप देखिए यहाँ पे जैसे ही शेयर अपने लोअर लेवल्स के आसपास आता है, लोगों ने इसमें अच्छी खासी बाइंग यहाँ पे की है। सो इसका मतलब यही होता है कि जब भी शेयर निचले लेवल्स के ऊपर आपको देखने को मिलता है तो लोग इसमें अच्छी खासी डिलीवरी यहाँ पे उठाते हैं। तो जो कि यहाँ पे सोचते हैं कि आइडिया का शेयर अपसाइड की ओर जाएगा। सो यहाँ पे हम देखेंगे एक मंथ का चार्ट भी आप यहाँ पे अगर देखना चाहते हो तो यहाँ पे देख सकते हैं। सो आज के दिन लगभग तीन बजे तक 44 परसेंट यहाँ पे डिलीवरी हमको देखने को मिली। सो पिछले तीन दिन आप देखिए 33 परसेंट, उसके बाद अगले दिन फिर से 33 परसेंट और आज के दिन 44 परसेंट लगभग यहाँ पे तीन बजे तक। और लगभग आप देखिए पिछले तीन दिन में हमको अच्छा खासा इसमें जो डिलीवरी परसेंटेज है वो देखने को मिला है, क्योंकि यहाँ से शेयर जब भी है, मैंने आपको कहा था आइडिया का शेयर ऐसा शेयर है, जब भी यहाँ पे ये नीचे की ओर आने लगता है तब यहाँ पे लोग इसमें खरीदारी करते हैं। जो लोग यहाँ पे समझदारी से खरीदारी करते हैं, आपको कभी भी यहाँ पे मान लीजिए शेयर अपसाइड की ओर गया तब आपको बिल्कुल भी इसमें बाइंग नहीं करनी है, आपको थोड़ा वेट करना है जब तक यहाँ पे कंसोलिडेट के बाद यहाँ पे एक आपको डिप नहीं देखने को मिलती। सो ऐसा ही आइडिया में होता है, जब भी यहाँ पे लोअर लेवल्स के आसपास हमको देखने को मिलता है। आप देखिए पिछले दो दिन में thirty three percent thirty three percent यहाँ पे डिलीवरी देखने को मिली थी और आज के दिन आप देखिए यहाँ पे लगभग forty four forty five percent यहाँ पे हमको डिलीवरी देखने को मिली है। तो यहाँ पे लोअर लेवल्स के आसपास में यहाँ पे बाइंग स्टार्ट हो जाती है। हम यहाँ पे लास्ट के पंद्रह मिनट के अंदर भी यहाँ पे देख लेते हैं। तो आप देखिए यहाँ पे पंद्रह मिनट के चार्ट के अंदर भी यहाँ पे लगातार जो शेयर है आइडिया का वो डाउन साइड की ओर हमको आता हुआ देखने को मिला। आप देखिए यहाँ पे लगातार नीचे की ओर यहाँ पे आ रहा है और उसके बाद यहाँ पे हमको आज के दिन लगभग, क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा इसमें मूवमेंट हमको देखने को मिली है आइडिया के अंदर, जिसकी वजह से लास्ट के पंद्रह मिनट में भी यहाँ पे हमको इसमें अच्छी खासी बाइंग देखने को मिली है। सो लोगों का मानना है, जो लोग यहाँ पे आज के दिन आइडिया को शेयर को यहाँ पे स्टडी कर रहे थे कि यहाँ से लगभग नीचे की ओर आता गया और यहाँ पे अभी लगभग आप देखिए आठ रुपये पैंतालीस पैसे से यहाँ पे ये थोड़ा अपसाइड की ओर हमको जाता हुआ देखने को मिला है। सो लोगों ने कहा कि यहाँ से हमको इसमें बाइंग करनी चाहिए। मान लीजिए कल के दिन यहाँ पे ये गैप अप ओपनिंग होता है या फिर थोड़ा कोई मार्केट में अच्छी मूवमेंट वगैरह आती है, तब यहाँ से आइडिया का शेयर अपसाइड की ओर जा सकता है और उनको यहाँ पे लोअर लेवल्स के ऊपर यहाँ पे आइडिया का शेयर आपको देखने को मिला। आप देखिए लगभग साढ़े आठ रुपये से भी नीचे हमको आइडिया का शेयर आज के दिन देखने को मिला था।
सो उसके बाद अब देखिए साढ़े आठ रुपये हमको देखने को मिला। तो उससे पहले आप देखिए लगभग यहाँ पे बारह जून के आसपास यहाँ पे हमको जो शेयर है वो लगभग इसी लेवल्स के आसपास यहाँ पे हमको देखने को मिला है। सो लगभग एक महीने के बाद यहाँ पे हमको इसी लोअर लेवल्स के आसपास आता हुआ है, मिला है, जिसकी वजह से लोगों ने इसमें बाइंग वगैरह की है। सो ये थी आज की वीडियो। यहाँ पे मैं किसी को भी बाइंग और सेलिंग की अभी सलाह नहीं दूंगा, आप थोड़ा वेट कीजिए, उसके बाद यहाँ पे कोई पोजीशन बनाइए। और अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। जो लोग शेयर मार्केट में नए आए वो नीचे डिस्क्रिप्शन में यहाँ पे Demat account का लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे जाके अपना Demat account खुलवा सकते हैं और यहाँ पे शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट शुरू कर सकते हैं। सो ये थी आज की वीडियो आइडिया के रिलेटेड। सो अगर आपको किसी भी और शेयर के बारे में कोई भी जानकारी चाहिए तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और साथ में मेरे को ये भी बताइए कि अगर आपने आइडिया का शेयर ख़रीदा है या ख़रीदने वाले हैं तो कौन से लेवल के ऊपर आप इसमें ख़रीदारी करना चाहते हैं। तो, तो मिलते हैं अगली वीडियो में। नमस्कार।